नमस्कार, Raaggiri में आपका स्वागत है। और आज जिस कलाकार से मैं आपकी मुलाकात कराने जा रहा हूं, उनके व्यक्तित्व के बारे में उनकी कही सिर्फ एक लाइन ही काफ़ी है। वो कहते हैं, play the music not the instrument. मैं बेहद विनम्रता से आमंत्रित कर रहा हूं सितार वादक chandrashekhar phanse जी को। चंद्रशेखर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
चंद्रशेखर जी, जिस जिस लाइन से आपकी कही मैंने आपका परिचय कराया, सबसे पहले तो आपसे गुजारिश करूंगा कि आम संगीत प्रेमियों के लिए इस लाइन को ही डिस्क्राइब करें, बताएं कि असल में आप क्या कहना चाहते हैं।
हर एक इंस्ट्रूमेंट का मकसद होता है to play music on that, उसके ऊपर संगीत बजाया जाए। फ्लूट, वायलिन हो या चेलो, हार्प, कोई भी या कोई भी लोक संगीत का भी वाद्य हो, हम उस पर क्या बजाते हैं तो संगीत बजाते हैं। संगीत बजाने के लिए उस इंस्ट्रूमेंट को, वाद्य को अपने को मास्टर करना पड़ता है। उसके ऊपर रियाज करके, प्रैक्टिस करके उसकी छोटी छोटी जो खासियतें हैं उसको अपना अपने हाथ में लाना पड़ता है। तो होता ये है कि जब हाथ में मास्टरी आती है, थोड़ी कलाकारी आ जाती है, तो कलाकारी दिखाने में आर्टिस्ट बिजी हो जाते हैं, मतलब उस पर म्यूज़िक बजाना ये भूल जाते हैं। और इंस्ट्रूमेंट का मकसद ही है, intention to play instrument is to play the music on that and not अपनी कलाकारी दिखाना और या अपनी रियाज दिखाना, वो इंस्ट्रूमेंट का मकसद नहीं है। इसलिए मैं ये अपने लिए ये चाहता हूँ कि जो अपने मन में म्यूज़िक है वो उसमें से किस तरह से निकले, वो अपने को देखना चाहिए और उसका अपने को प्रेजेंटेशन करना चाहिए, ना कि अपना जो रियाज करके जो कैपेसिटी हमने हासिल की है, मास्टरी जो हासिल की है, वो लोगों को दिखाने की ज़रूरत नहीं। वो दिखाना लेकिन एस्थेटिकली, कलात्मक रीति से, जिससे संगीत हो, जिसमें म्यूज़िक निकले। इसलिए मैं ये हमेशा चाहता हूँ, वो गायक भी हो या वादक हो, कि अपने को म्यूज़िक की साधना करनी है, अपने को संगीत की साधना करनी है। मैं मेरी म्यूज़िक की साधना सितार के ज़रिए कर रहा हूँ, कोई फ्लूट के ज़रिए करेगा, कोई सरोद के ज़रिए, लेकिन सबका इंटेंशन एक ही है कि संगीत की साधना। इसलिए अपने म्यूज़िक, अपने इंस्ट्रूमेंट से, अपने वाद्य से संगीत निकले और अपना खासियत दिखाने का, अपना प्रैक्टिस दिखाने का वो ज़रिया नहीं है। ये मैं चाहता हूँ। ये मैं my intention is to play music and not the instrument.
अच्छा चंद्रशेखर जी, मैं इस इंटरव्यू में जब भी मेहमानों से बात करता हूं तो उनको उनके बचपन में ज़रूर ले जाता हूं, तो मैं आ, जानना चाहूँगा कि आपका बचपन कैसा था और संगीत के जो संस्कार हैं वो कहाँ से आए।
मेरे बचपन के बारे में अगर हम मैं सोचता हूँ तब ये बात इम्पोर्टेंट है कि तब हमारे घर में रेडियो था, मतलब हमारी जो वो चाल थी, बिल्डिंग थी, उसमें रेडियो सिर्फ हमारे मेरे पिताजी के पास था, तो सब लोग वहाँ रेडियो सुनने आते थे, तो सब लोग मिलकर रेडियो पे गाने सुनते थे। तो being a child even I used to take a lot of interest and I used to sit with those people and listen to the music and I used to enjoy the music, enjoy the songs. तब लोगों को ताज्जुब होता था कि छोटा बच्चा है फिर भी देखो गाने सुनने हमारे साथ बैठ गया है, वरना मेरे एज के लोग गाने नहीं सुनते थे, रेडियो नहीं सुनते थे, कहीं खेलते थे, कुछ करते थे। तो तब से मेरे पिताजी ने, माँ पिताजी ने ये देखा कि मेरे में म्यूज़िक का अंश कुछ होगा, है कुछ। और फिर धीरे धीरे उन्होंने ऑब्जर्व किया तो उस ज़माने के सॉन्ग्स, राज कपूर जी के सॉन्ग्स या देवानंद के सॉन्ग मैं बहुत ऐसे गाता था, इमिटेट करता था। मराठी सॉन्ग्स, बहुत से मराठी सॉन्ग्स में गाने की ऐसे कोशिश करता था। अगर रेडियो पे गाना लगे तो मैं इतना ही मैं बहुत इंटरेस्ट लेके सुनता था। इतना ही मेरे बचपन का म्यूज़िक के बारे में संबंध था, early childhood I can say. But फिर मेरे पिताजी ने जब मैं फोर्थ स्टैंडर्ड में आया तब मुझे वोकल का शिक्षण शुरू किया, vocal training. Teacher used to, Guruji used to come and teach teach me vocal music, Indian classical music. मैंने तीन परीक्षा भी दी गांधर्व मंडल की। अनफॉर्चुनेटली वो मेरे गुरुजी गुजर चुके, गुजर गए। फिर वो हारमोनियम घर में था तो मैं हारमोनियम लेकर निकाल कर ऐसे अपने आप ही बजाता था। और उस ज़माने वो ट्रांजिस्टर हुआ करता था, रेडियो, छोटा रेडियो। तो वो छोटा ट्रांजिस्टर सामने रख के उस पर विविध भारती लगा कर जो भी गाना आता था मैं उसको फॉलो करता था अपने आप से ही। बट बहुत से गाने मैं फॉलो नहीं कर सकता था। अगर एक आध गाना मैं फॉलो कर रहा हूँ तो मैं वो रेडियो बंद करके वो गाना मैं सेट करता था मेरे हिसाब से, अकेले, ना गुरु ना कोई कुछ। फिर यही मेरे हैबिट लग गई और मैंने बहुत से गाने हारमोनियम पे सेट किए। और फिर हारमोनियम पे मैं बहुत से गाने बजाता था, वो नवरात्रि में ऐसे सब में छोटे छोटे फंक्शन में हारमोनियम बजाता था। और फिर जब टेंथ में आया, नाइन्थ में, टेंथ में, तो मैंने ये तक नक्की कर दिया कि मुझे प्रॉपर म्यूज़िक ही सीखना है और मुझे प्रोफेशन म्यूज़िक ही करना है, मुझे और कुछ नहीं करना, बस मुझे सीखना भी नहीं, कुछ नहीं, ओनली म्यूज़िक, ओनली म्यूज़िक। ये मैंने फिर नक्की कर दिया।
इसी से जुड़ा मेरा दूसरा सवाल था चंद्रशेखर जी की, जो जब आपने तय किया कि सितार बजाना है तो फिर गुरुओं की तलाश कैसे पूरी हुई, किन किन गुरुओं से आपको आशीर्वाद मिला, किन किन गुरुओं ने आपके हुनर को और तराशा, उसके बारे में बताइए।
मेरा बहुत प्यारा दोस्त था, वही मेरा गुरु है, जनार्दन जी, जिसको हम प्यार से जनू बोलते थे, जनू जनार्दन, स्कूल का फ्रेंड। वो सितार बजाता था, मैं उससे बहुत फैसिनेट हो गया था वो सितार उसका सुन के। हमारी बिल्डिंग में एक आंटी थी, वो भी उसने एक बार कुछ फंक्शन में सितार बजाया था और फर्स्ट टाइम मैंने लाइफ में सितार सुना और मुझे बहुत फैसिनेशन हो गया था। तो जनार्दन से मैंने इंस्पिरेशन लेके उसके साथ मैंने सितार शुरू भी किया। फिर पंडित कार्तिक कुमार जी से भी शिक्षा ली मैंने। मैंने भातखंडे विद्यापीठ लखनऊ से विशारद और खैरागढ़ यूनिवर्सिटी इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय से एम ए की डिग्री ली।
और तत्पश्चात मुझे मालूम पड़ा कि अपने को एम ए होकर भी कुछ बहुत कुछ सीखने का बाकी है। तब बाकायदा आगरा घराने के गायक पंडित we are Athawale और पंडित दिनकर जी गायकिनी जी से मैंने प्रॉपर गायकी का और जोड़, जिसको नोम तोम या रागों की शुद्धता, इस सब बारे में मैंने शिक्षा ली। In fact I met Athawale ji for my Sangeet Praveen, which is equivalent to P H D, लेकिन उसमें बहुत थ्योरी वर्क था, बहुत uh, पढ़ना लिखना पड़ता चाहिए ऐसा था। तो मेरे गुरुजी आठवले जी ने, वीरा आठवले ने मुझे ये सजेशन दिया कि तुम यंग हो, क्रिएटिव हो, तो तुम रियाज करो और प्रेजेंटेशन करो, प्रोग्राम्स बजाओ, अभी तुम यंग हो तो तुमको वो करना चाहिए। तो मुझे भी वो लगा और फिर मैंने छोटे मोटे प्रोग्राम जैसे एन सी पी ए, कल के कलाकार, इन जगहों पर मैंने बजाना शुरू किया।
और आपको तो गॉड ऑफ सरोद जिनको कहा जाता है, यानी उस्ताद अमजद अली खान साहब का भी आशीर्वाद मिला हुआ है, वो अनुभव कैसा था?
मेरा बड़ा सौभाग्य है, ईश्वर की देन है कि मैं उस्ताद जी से मेरी मुलाकात हुई और उस्ताद जी के साथ जो मेरा साथ रहा उससे मेरे म्यूजिकलिटी में बहुत ही फ़र्क पड़ गया, बहुत ही चेंज आ गया, बहुत डेवलपमेंट हो गया, बहुत इम्प्रूवमेंट हुआ। और एन सी पी ए ने एक सेमिनार अरेंज किया, ऑर्गेनाइज किया था for young artists, and N C P A had selected the artists जिन्होंने एन सी पी ए में परफॉर्म किया है और जिनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा था उस वक्त, तो उस उन कलाकारों को एन सी पी ए ने इनवाइट किया था। Fortunately they invited me also. तो खान साहब के साथ, उस्ताद अमजद अली खान साहब के साथ एक हफ्ता पूरा मंडे टू सैटरडे उनके साथ रह के उनसे सुबह शाम उनसे शिक्षा लेना, ये हमारे भाग्य में लिखा था और जो हमें प्राप्त हुआ। और उनसे बहुत सी बातें म्यूज़िक के बारे में, स्पिरिचुअलिटी के बारे में, लाइफ के बारे में मालूम पड़ी। और it was my great pleasure, my great honour to be with him. And फिर हमारा सिलसिला चलता रहा। फिर मैं उनसे गुजारिश की क्या मैं आपसे फर्दर ट्रेनिंग भी कुछ ले सकता हूँ, तो उन्होंने भी मुझे हामी दी। And it was so kind of him कि उन्होंने मुझे तत्पश्चात आज तक, कल तक उन्होंने मुझे बहुत अच्छा गाइड किया। अभी मेरा जो शिवरंजनी, मैंने एक जो प्रोजेक्ट किया है, तो उस शिवरंजनी प्रोजेक्ट में शिवजी मतलब भगवान शिव के बारे में मैंने राग बजाया है, उनके नाम से जो प्रचलित राग है, उसमें उस्ताद जी का बजाया हुआ एक राग है, राग शिवरंजनी, राग शिव कल्याण। तो वो शिव कल्याण के बारे में भी उन्होंने मुझे गाइडेंस दी है।
तो उनका अभी तक मेरे सर पर हाथ है एंड ऐसे ही बना रहे, ये मैं ईश्वर से कामना करता हूँ।
चंद्रशेखर जी, इससे पहले कि आगे बढ़ें, फिर से गुजारिश करूंगा कि कोई राग जो आप हमें बजाकर सुनाना चाहें सितार पर।
जब नाइनटीन एटी थ्री में उस्ताद अमजद अली खान साहब का कॉन्सर्ट जब शनमुखानंद में मैंने फर्स्ट टाइम सुना, तब उन्होंने दो राग बजाए, राग शुद्ध कल्याण और राग दुर्गा। जब उन्होंने दुर्गा राग बजाया था तब मुझे इतना इतना इंस्पिरेशन हुआ था, इतना ऐसे स्वर्गीय सुख जिसको कहते हैं, इतना मज़ा आया था उसमें। और मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं इसको कभी बजा भी सकूँ। लेकिन जब उनसे मुलाकात हुई थी नाइनटीन नाइन्टी सेवन, तब उन्होंने हमको राग दुर्गा के बारे में ये बंदिश हमको बाकायदा सिखाई और बहुत सी बातें राग दुर्गा के बारे में की। तो मैं उनके उनको ये समर्पित करता हूँ और राग दुर्गा आपके लिए पेश कर रहा हूँ। थोड़ा आलाप करके फिर तीन ताल में बंदिश। आलाप, तीन ताल में बंदिश।
अच्छा, आप आपके बारे में जहाँ भी मैं पढ़ता हूँ लिखा होता है singing sitar, यानी एक ऐसा सितार जो गाता हो। तो ये जो गायकी अंग होता है सितार में, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए और कैसे इसको आप डिफ्रेंशिएट करते हैं।
जैसे मैंने आपसे जिक्र किया है कि बचपन से ही मुझे हारमोनियम पर गाने बजाने का मुझे बड़ा अच्छा शौक था, मुझे अच्छा लगता था। I used to play those contemporary songs on the harmonium. तो ये हैबिट थी, ये चाह थी, तो मैंने हारमोनियम पे जैसे गाने बजाता था ऐसे मैंने सितार पे शुरुआत किया, बजा के देखा, राग बेस्ड गाने थोड़े बजा के देखा, अच्छे लगने लगे। तो धीरे धीरे वो मेरी चाह बढ़ती गई और फिर I started playing Marathi songs, Hindi songs, अलग अलग टाइप के सॉन्ग्स, अलग अलग टाइप के धुनें, जो अच्छा लगने लगा।
इंसिडेंटली फिर कार्यक्रम भी होने लगे। पंडित अमरेंद्र धनेश्वर जी ने मुझे सबसे पहला कार्यक्रम इस तरह का दिया था, जो मैंने मराठी सॉन्ग्स बजाए थे। पूरा ढाई घंटे का मैंने प्रोग्राम किया, only on the sitar, all Marathi songs. नाट्य संगीत हो, उसमें लावणी भी थी, उसमें भक्ति संगीत भी था, भावगीत भी। तो फिर मेरी चाह और मेरा इंटरेस्ट इसमें बढ़ गया और लोगों को भी वो बड़ा अच्छा लगने लगा। फिर मराठी के साथ हिंदी सॉन्ग्स भी बजाए मैंने, कम सितंबर भी बजाया। मैंने ये देखा है कि मैं जो सितार बजाता हूँ, जो ये सितार है, अगर आप देखेंगे तो इसमें डबल तुम्बा लगा हुआ है, जिसको कॉन्सर्ट सितार, प्रोफेशनल लैंग्वेज में इसको बोलते हैं कॉन्सर्ट सितार है ये। मतलब पूरे क्लासिकल म्यूजिक जिस पे बजाया जाता है, ये टाइप की ये सितार है, खरज पंचम की। मतलब इसमें ये अतिमंद्र सप्तक भी होता है, जिस जिसे खरज पंचम कहते हैं। तो खरज पंचम की सितार पे मैं सॉन्ग्स बजाता हूँ और इस कारण उसका जो डेप्थ है, सुरों का टोनल क्वालिटी है, वो बहुत ही अच्छा आता है। उसमें मुझे पिकअप लगाने की ज़रूरत नहीं थी, यहाँ पिकअप नहीं है। आजकल पिकअप लगाते हैं और उसका एम्पलीफायर में सीधा कनेक्शन दे देते हैं, तो थोड़ा तुम ऐसा टच टच करो तो भी आवाज़ बढ़िया आ जाती है। तो ये इंस्ट्रूमेंट में ऐसा नहीं है, ये एकॉस्टिक इंस्ट्रूमेंट कम्प्लीटली मैनुअल। और इसमें आप, मैं जब कोई भी इसमें खरज पंचम की सितार में बजाता है, जो sitarist उनको वो जानते हैं कि इसकी एक डेप्थ होती है ये ये साउंड में, तो वो डेप्थ के साथ गाना बजाने के कारण गाना अच्छा इफेक्टिव हो जाता है। और जैसे सितार में कृंतन, जमजमा, खटका, घसीट, ये सब टेक्निक्स है, तो उन सब टेक्निक्स का गाने गाने बजाते समय मेरे हिसाब से ऑप्टिमम यूज़ उसका मैं करता हूँ। मतलब जिस जहाँ मैं, और मैं हर एक गाने का अलग अलग टाइप से बजा के देखता हूँ, कोई एक जगह मींड करके देखता हूँ, या तो घसीट करके देखता हूँ, या ऐसे करके अलग अलग टाइप से मैं करते जाता हूँ करते जाता हूँ। और फिर जो लगे अच्छा, और मेरे जो संपर्क में जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, मेरे फ्रेंड्स हैं, उनके साथ मैं शेयर करता हूँ, देखो कैसा लग रहा है, ऐसा बजाना अच्छा लगेगा या वैसा बजाना अच्छा लगेगा। तो ये सब मैं शेयर करके उनके साथ डिस्कस करके फिर मैं फाइनल सॉन्ग सेट करता हूँ। इसलिए मैं खुद एंजॉय करता हूँ, और आप जैसे लोग हैं जो मेरे मेरा म्यूज़िक जिनको अच्छा लगता है वो भी बड़े सराहना करते हैं। लेकिन basically no adjustment, no compromise, that is what I see to it, get I will not do any adjustment, any compromise.
एक सवाल मेरा और आपसे जुड़ा हुआ है, क्योंकि वो आपकी जो शिक्षा है वो इकोनॉमिक्स में है, आप साइकोलॉजी के स्टूडेंट रहे हैं, इन दोनों विषयों के साथ सितार ये कैसे आया?
I am coming from a typical Maharashtrian middle class family, जिसमें सर्विस करना, नौकरी करना, यही प्रोफेशन है। जो कोई बिजनेस करना या कुछ दूसरा कुछ करना, ये हमारे टाइप की फैमिली में उस ज़माने में एक्सेप्टेड नहीं था। डर था कि चले ना चले, उसे अच्छा नौकरी करो अच्छा है। मेरे पिताजी ने मुझे बहुत इंसिस्ट किया था कि मैं कम से कम बी ए करूँ, बी ए करूँ पास, तो बी ए पास हो जाता हूँ तो कहीं भी नौकरी मिल जाएगी, फिर इंस्ट्रूमेंट सितार तो होता रहेगा, उसमें क्या बड़ी बात है, ऐसा उनको लगता था। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात उन्होंने मुझे कही, या उन्होंने not only कही, he he insisted, he forced me to do B A. जो मैंने करने के बाद मुझे ये मालूम पड़ा कि ये बहुत ज़रूरी था। म्यूज़िक तो ज़रूरी है, म्यूज़िक अपनी चाह है, लेकिन लाइफ में आगे बढ़ने के लिए एजुकेशन का होना बहुत ही ज़रूरी है। और because I was A B A, I was able to do my M A in music. मैंने B A with philosophy and economics किया है, प्लस मैंने बी म्यूज़ मतलब बैचलर ऑफ म्यूज़िक विशारद, वाद्य विशारद सितार, ये मैंने भातखंडे विद्यापीठ से किया। तो because I was B A in from a statutory university, I was allowed to do M A in sitar. तो अगर मैं बी ए नहीं करता था तो मैं एम ए नहीं कर सकता था, फिर वो एम म्यूज़ करके होता है संगीत निपुण, वो करना पड़ता था। तो लेकिन अभी मेरे पास एम ए की स्टैट्यूटरी यूनिवर्सिटी की डिग्री है, तो बी ए करने का बड़ा फ़ायदा हुआ है मुझे। और मेरे पिताजी ने जो मुझे फोर्स किया, उस ज़माने में मुझे अच्छा नहीं लगता था पढ़ाई करना, लेकिन अब मालूम पड़ता है कि वो कितनी बड़ी इम्पोर्टेंट डिसीजन मेरे पिताजी की थी कि ये उन्होंने मुझे फोर्सफुली मैंने बी ए करवाया। और बी ए तो मैंने जस्ट पास किया, I got hardly some thirty seven percent marks in B A, लेकिन M A I was I stood second in the merit and I got first class also. I वो क्योंकि वो बहुत इंटरेस्ट से किया था खैरागढ़ यूनिवर्सिटी से।
इन दिनों आप पंडित जी किस किन प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे हैं?
गए दशक में से फ्रॉम टू थाउजेंड टेन मुझे मेरे जो साथ जो मेरे शिष्यगण, मेरे दोस्त लोग हैं, उनकी सहायता से बहुत कुछ जो मन में था वो कर सका। अलग अलग प्रोजेक्ट्स सितार के ज़रिए हमने किए हैं। श्रुति श्रुति संगम, इसे South Indian Carnatic music, Hindustani music on the same platform, even raga अनोखे जो एक्सेप्शनल राग है उनके बारे में हमने एक प्रोग्राम किया है। एक प्रोग्राम हमने ये भी किया है कि जिसमें षड्ज चालन, ये एक क्रिया है, षड्ज चालन, सा चेंज करना, मतलब राग भूपाली के स्वरों में और चार राग, Bhupali plus four raga, total five raga, हर एक स्वर को सा पकड़कर सा मान के अलग अलग राग बन जाता है। ये म्यूजिशियंस जानते हैं ये बात को, षड्ज चालन। तो हमने आ, उसके बारे में भी एक प्रोग्राम कॉन्सर्ट, लाइव कॉन्सर्ट किया है, सुरबहार सितार ये इंस्ट्रूमेंट यूज करके। As far as YouTube channel is concern, फिर यूट्यूब चैनल भी शुरुआत हो गया टू थाउजेंड थर्टीन से, तो उसमें लाइव कॉन्सर्ट हम तो प्रेजेंट करते ही हैं। इवन लॉकडाउन के समय भी गए एक साल में भी हमने कई प्रोजेक्ट्स किए, उसमें वेबिनार्स किए हैं, लेक्चर डेमोन्स्ट्रेशंस किए हैं, सुरबहार के बारे में प्रोग्राम्स किए हैं। और नौ रागिनी नौ ताल, ये नवरात्रि में हमने प्रोग्राम किया था, एक सीरीज की थी। नवरात्रि के हर दिन पे एक देवी माँ के नाम से जो राग है वो हमने पेश किए, right up to Dussehra. Lanka Dahan Sarang एक राग है हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में। भूपेश्वरी एक राग हमने अभी प्रोजेक्ट किया था, भूपेश्वरी, जो भूपेश्वरी बहुत रेयर राग है, लेकिन उसमें मराठी भावगीत, गजल, क्लासिकल सितार, सुरबहार और इवन कव्वाली हमने पेश की थी। मॉर्निंग रागमाला ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एक मिनट का एक राग, इस तरह से ट्वेंटी ट्वेंटी वन को welcome करने के लिए इक्कीस राग, सुबह के इक्कीस राग, एक मिनट में एक राग करके हमने एक प्रोजेक्ट किया था। सितार ट्वेंटी ट्वेंटी किया था ट्वेंटी ट्वेंटी में, जब बीस सितारों ने एक राग बजाई थी, अभी एक सितार पे इक्कीस राग बजाए थे। अलग अलग इंटरेस्टिंग बातें हम करते रहते हैं, मैं, मेरे दोस्त, मेरे स्टूडेंट्स मिलकर। अब जो नया प्रोजेक्ट कर रहे हैं, it is right now it is on, that is Shiv Ranjini. Mahashivratri के उपलक्ष्य में शिव के नाम से प्रचलित राग, छह राग हमने पेश, और ऑलरेडी पांच हो चुके हैं, एक महाशिवरात्रि के दिन मतलब कल के दिन आएगा। जब ये इंटरव्यू टेलीकास्ट होगा तब तक ये हो चुका होगा। और आप जो कह रहे हैं कि नया प्रोजेक्ट कौन सा है, तो अभी इसके बारे बाद हमने सोचा है कि एन ओडिसी ऑफ स्ट्रिंग्स करके एक प्रोजेक्ट हमने हाथ में लिया है, जिसमें स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट का विकास कैसे हुआ था, या इंस्ट्रूमेंट का विकास या म्यूजिक का विकास कैसे हुआ था in pertaining to string instrument. Like सबसे पहले शंखनाद था, फिर ओम, ध्रुपद, ख्याल, गजल, ठुमरी, ये सब का उसमें हम प्रेजेंटेशन करेंगे राइट अप टू फ्यूजन। ये हमने नया प्रोजेक्ट हाथ में लिया है। जैसे भी कंडीशन सब नॉर्मल हो जाएंगे तब उसको पेश करने का हमारा विचार है। मेरा हमेशा मकसद ये रहा है, मेरा हमेशा अटेम्प्ट ये रहा है कि मैं खुद एक म्यूज़िक लवर हूँ, मुझे अच्छा म्यूज़िक सुनने को अच्छा लगता है और अच्छा म्यूज़िक सुनाने को भी अच्छा लगता है। और जितना मैं क्लासिकल म्यूज़िक चाहता हूँ, क्योंकि मैंने उसमें एम ए भी किया है, मैंने बचपन से उसकी शिक्षा भी ली है, उतना ही मैं फिल्म म्यूज़िक को भी चाहता हूँ। तो दोनों faculties, classical music and film songs, equally मेरे से मेरे तरफ से मैं अपने श्रोताओं को सुनाऊं, ये मेरा हमेशा इंटेंशन रहा है और ये चलता रहेगा जब तक आप लोगों का प्यार रहेगा, आप लोगों का, आप लोग इनकरेज करते रहेंगे, ये म्यूज़िक बजता रहेगा भगवान की कृपा से।
मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि शिवरंजनी आपके पसंदीदा रागों में से है, तो शिवरंजनी हो जाए।
One of my most favorite rags is Shivranjani, which I'm very glad to perform for, for my audience. Thank you. ये अलग रूपक ताल की बंदिश है, इसकी उठान बड़ी इंटरेस्टिंग है, आप सुनेंगे तो मालूम पड़ेगा। चलिए तबला से।
Chandrashekhar ji, आपने हमारे लिए समय निकाला, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ईश्वर से यही प्रार्थना है कि आपकी sangeet sadhana यूं ही चलती रहे, आपकी संगीत की महक यूं ही फैलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।